चिंता बढ़ी है। सुरक्षित रहने के लिए कृपया तीन सरल उपायों का पालन अवश्य करें। मास्क पहने, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। कोविड से संबंधित किसी भी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के विजेताओं से संवाद कर रहे हैं। समारोह के दौरान वर्ष 2021-22 के विजेताओं को ब्लॉक चेन तकनीक पर आधारित डिजिटल प्रमाण पत्र प्रदान किए जाएँगे। विजेताओं को प्रमाण पत्र देने के लिए पहली बार ब्लॉक चेन तकनीक का इस्तेमाल किया गया है।
सरकार के जो इनिशिएटिव हैं, योजनाएँ हैं, उसको स्टडी किया है?
आ, हाँ सर कुछ कुछ मैंने किया है जब मैंने ये ऐप डेवलप किया था।
अगर उसको इसके साथ इनकॉर्पोरेट करोगी तो मैं समझता हूँ कि वो बहुत उपयोगी होगा और कुछ स्टार्टअप वाले पहुँच जाएँगे तुम्हारे पास, स्टार्टअप वाले अपना स्टार्टअप बना देंगे।
आ, जी सर।
अच्छा, आप ये सारा काम करती हो
हाँ सर।
तो तुम्हारे स्कूल का ही एनवायरनमेंट है, मित्रों का है कि परिवार का है?
सर सभी का ही है। स्कूल से भी बहुत सपोर्ट मिलता है, जब भी छुट्टी मांगू दे देते हैं। मेरे फ्रेंड्स भी बहुत सपोर्ट करते हैं। मेरे फैमिली स्पेशली मेरी दीदी मुझे हमेशा बोलती है और हमेशा सपोर्ट करती है कि स्कूल के परसेंटेज थोड़ा कम आए फिर भी ठीक है, फिर भी इनोवेशन में तू ध्यान दे। आ, तो सभी बहुत सपोर्ट करते हैं सर।
तो अभी तुम्हारे साथ कौन कौन बैठा है?
सर मेरे पापा है और मेरी मम्मी है।
चलिए, उनको भी मैं अभिनंदन करता हूँ। और ये तुम्हारी छोटी बहन है?
नहीं सर, ये 2021 के अवार्डी है।
अच्छा अच्छा अच्छा, आप लेबोरेटरी में या अपने कंप्यूटर पे दुनिया खपाती रहती हो, डिजिटल डिवाइसेज पर खेलती रहती हो और फिर खेलकूद के मैदान में भी चली जाती हो, क्या बात है?
सर। जी। जी सर। हाँ सर। सर मैं मानती हूँ कि पढ़ाई के साथ साथ खेलकूद में भी हर लड़कियों को या हर आ, किसी इंसान को जाना चाहिए और स्पेशली सेल्फ डिफेंस लड़कियों के लिए बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए मैं पढ़ाई के साथ साथ खेलकूद भी करती हूँ सर।
चलिए, वो भी आप एक खिलाड़ी भी हैं, इनोवेशन भी करती हैं और आपके मन में लोगों के लिए प्यार भी है, न्यूट्रिशन की चिंता करती हैं।
जी।
आपने बहुत ही प्रेरक काम किया है, मैं आपको बधाई देता हूँ।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल नई दिल्ली में इंडिया गेट पर नेताजी की होलोग्राम प्रतिमा का अनावरण किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि लोगों की भागीदारी से नेताजी सुभाष चंद्र बोस के सपनों के भारत का निर्माण किया जाएगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि नेताजी जो कुछ ठान लेते थे वही करते थे। प्रधानमंत्री ने कहा कि हमें सुभाष चंद्र बोस की कर सकता हूं करूँगा की भावना से प्रेरित होकर आगे बढ़ना है।
ओर से याद करने की अगुवाई की खुद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। दिल्ली के इंडिया गेट पर प्रधानमंत्री ने नेताजी की होलोग्राम प्रतिमा का अनावरण किया। ये होलोग्राम प्रतिमा 28 फीट ऊंची और 6 फीट चौड़ी है।
जिन्होंने भारत की धरती पर पहली आजाद सरकार को स्थापित किया था, हमारे उन नेताजी की भव्य प्रतिमा आज डिजिटल स्वरूप में इंडिया गेट के समीप स्थापित हो रही है। जल्द ही इस होलोग्राम प्रतिमा के स्थान पर ग्रेनाइट की विशाल प्रतिमा भी लगेगी।
नेताजी की 125वीं जयंती पर केंद्र सरकार ने कई बड़ी पहल की है। अब गणतंत्र दिवस समारोह पराक्रम दिवस यानी नेताजी की जयंती से शुरू हो रहा है। पीएम ने पिछली सरकारों पर निशाना साधा और कहा कि स्वाधीनता संग्राम में लाखों लाख देशवासियों की तपस्या शामिल थी, लेकिन उनके इतिहास को भी सीमित करने की कोशिशें हुई।
ये दुर्भाग्य रहा कि आजादी के बाद देश की संस्कृति और संस्कारों के साथ ही अनेक महान व्यक्तित्वों के योगदान को मिटाने का काम किया गया। स्वाधीनता संग्राम में लाखों लाख देशवासियों की तपस्या शामिल थी, लेकिन उनके इतिहास को भी सीमित करने की कोशिश हुई। लेकिन आज आजादी के दशकों बाद देश उन गलतियों को डंके की चोट पर सुधार रहा है।
देश में पिछले 24 घंटे के दौरान कोविड के तीन लाख छह हजार चौंसठ नए संक्रमितों की पहचान की गई है। इस दौरान दो लाख तैंतालीस हजार चार सौ पंचानवे संक्रमित स्वस्थ भी हुए हैं।
कई संगठन अहम भूमिका निभा रहे हैं। टीकाकरण के मामले में भारत इतिहास रचते हुए बहुत ही तेजी से टीकाकरण करने में लगा हुआ है। देश में टीकाकरण का आंकड़ा एक सौ बासठ करोड़ को पार कर गया है। ताजा आंकड़ों के मुताबिक देश में कुल वैक्सीनेशन की संख्या एक सौ बासठ करोड़ छब्बीस लाख सात हजार पांच सौ सोलह है।
इधर झारखंड में पिछले 24 घंटे के दौरान कोविड 19 के बारह नए संक्रमितों की पहचान की गई है, जबकि इस दौरान 3,423 संक्रमित स्वस्थ भी हुए। वहीं कोविड से आठ लोगों की मौत भी हुई है। राज्य में कोविड के उन्नीस मामले सक्रिय हैं। सरायकेला में छऊ नृत्य में मुख्य भूमिका निभाने वाले मुखौटे के निर्माता नर्तक मुस्कुराएगा इंडिया थीम पर कोरोना काल में अपने अद्भुत नृत्य से लोगों का हौसला बढ़ा रहे हैं। साथ ही लोगों को जागरूक भी कर रहे हैं। पेश एक रिपोर्ट।
कोरोना की तीसरी लहर में जब एक बार फिर देश अपने स्वास्थ्य को लेकर चिंतित है और संक्रमितों की संख्या बढ़ रही है, ऐसे में क्षेत्रीय कलाकार भी आगे आकर लोगों को हौसला दे रहे हैं। सरायकेला के छऊ कलाकारों की यूट्यूब और अन्य प्लेटफॉर्म पर कार्यक्रम और कोरोना जागरूकता की प्रस्तुति की आजकल काफी तारीफ हो रही है।
अब इसे हम लोग मेरे जो छात्र लोग है तो एक तो मुस्कुराते रहो इंडिया जिसको कोरोना के चलते एक बनाया था शो शो कलाकारों ने मिलकर बनाया मुस्कुराते रहो इंडिया। इस कोरोना इस कोरोना के कैसे डिस्टेंस मेंटेन करो, कैसे कोरोना में रहना चाहिए, उसका जो गाइडलाइंस मान के रहना, ये सब वो लोग किया, हम लोग जितने कलाकार मिल के किया था।
सरायकेला छऊ के कलाकारों को देश दुनिया में काफी लोकप्रियता मिली है, लेकिन कोरोना के बाद लगातार आयोजनों में रोक के कार्यक्रम भी कम हो गए हैं। इस विषम परिस्थिति में भी ये कलाकार अपने नृत्य के माध्यम से मुस्कुराएगा इंडिया थीम के जरिए लोगों को कोरोना से बचाव का संदेश दे रहे हैं।
अपने परिचय दिया, साथ ही साथ हम लोगों ने दिखाया कि भारत माता आज भी हम उसी मिट्टी से बने, उसी जगह से बने, हम लोग हमेशा सुंदरता चाहते हैं। और एक अपने वो गाना भी बहुत अच्छा सा उसमें हमने ऐड किया है, फिर से मुस्कुराएगा इंडिया। तो अगर मैं तमाम उन लोगों से अभी भी रिक्वेस्ट करता हूँ, अभी भी हम इससे जूझ रहे हैं, लेकिन अगर हम इसे अभी भी उस प्रोग्राम को फॉलो करते हैं, उस रूल रेगुलेशन को फॉलो करेंगे, तो नेचुरली हम लोग फिर से मुस्कुराएगा इंडिया।
कोरोना की इस जंग में वैसे तो सभी अपनी तरह से योगदान दे रहे हैं, लेकिन छऊ के कलाकारों की यह प्रस्तुति वो कोशिश है जो आपको इस कोरोना काल में भी मुस्कुराने की वजह देगी। सरायकेला खरसावां से दूरदर्शन के लिए अनूप मिश्रा की रिपोर्ट।
देश में कोविड के खिलाफ जारी जंग में टीकाकरण अभियान तेज गति से चल रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार देश में अब तक एक अरब बासठ करोड़ छब्बीस लाख से अधिक टीके लगाए गए हैं।
और दुनिया भर में ओमिक्रॉन वेरिएंट के कारण कोरोना वायरस के मामले तेजी से बढ़ोतरी उसमें देखने को मिल रही है। अब तक कोरोना संक्रमण के 35 करोड़ 18 लाख से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं। वहीं छप्पन लाख चौदह हजार लोगों की कोरोना संक्रमण से मौत हो चुकी है। कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट के मामले अमेरिका में तेजी से बढ़ रहे हैं। अमेरिका में अब तक कोरोना के कुल सात करोड़ उन्नीस लाख से अधिक मामले सामने आए हैं। अमेरिका में अब तक आठ लाख नवासी हजार से ज्यादा लोगों की मौत हुई है। वहीं यूरोपीय देशों में भी ओमिक्रॉन वेरिएंट के कारण मामले बढ़ रहे हैं। फ्रांस में सबसे ज्यादा एक करोड़ छियासठ लाख मामले सामने आए। वहीं ब्रिटेन में भी कोरोना संक्रमितों की संख्या एक करोड़ अट्ठावन लाख से ज्यादा हो चुकी है। रूस में एक करोड़ ग्यारह लाख से ज्यादा मामले सामने आए हैं और जर्मनी में सत्तासी लाख सत्रह हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं।
इधर झारखंड में भी कोविड के खिलाफ जारी जंग में टीकाकरण अभियान तेज गति से चल रहा है। राज्य में 15 से 18 वर्ष के किशोरों में टीकाकरण को लेकर भारी उत्साह देखा जा रहा है। एक ओर किशोर अपना टीका लगवा रहे हैं, वहीं दूसरी ओर वे लोगों को टीकाकरण के प्रति जागरूक भी कर रहे हैं। आज रांची समेत राज्य के विभिन्न जिलों में कई टीकाकरण केंद्र बनाए गए हैं, जहां लोग टीका लगवा रहे हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव आज रांची स्थित प्रोजेक्ट भवन सभागार से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कई राइस मिलों का उद्घाटन करेंगे। इनमें गढ़वा, पलामू, लातेहार, पश्चिमी सिंहभूम, खूंटी, गुमला, सिमडेगा, धनबाद, बोकारो और गोड्डा के राइस मिल शामिल हैं। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने आरोप लगाया है कि राज्य सरकार किसानों को आत्महत्या के लिए बाध्य कर रही है। उन्होंने किसानों से अपील की है कि वे आत्महत्या नहीं करें, बल्कि एकजुट होकर राज्य सरकार के खिलाफ संघर्ष करें। श्री प्रकाश ने कहा कि राज्य सरकार किसानों की फसल को न खरीदकर उन्हें मुसीबत में डाल रही है। पश्चिमी सिंहभूम के जिला मुख्यालय चाईबासा में कल कोल्हान अलग देश के चार समर्थकों की गिरफ्तारी के बाद हिंसा भड़क गई। 200 से अधिक ग्रामीणों ने लाठी डंडे, तीर धनुष, पत्थर समेत पारंपरिक हथियारों से मुफस्सिल थाने पर हमला कर दिया। स्थिति बेकाबू होता देख पुलिस ने भीड़ पर लाठीचार्ज किया। इस दौरान तीन पुलिसकर्मियों के शरीर में तीर घुस गया। चाईबासा के पुलिस अधीक्षक अजय लिंडा ने बताया कि ग्रामीणों के हमले में सात पुलिसकर्मी घायल हुए हैं, जिनका इलाज सदर अस्पताल में कराया जा रहा है। वहीं कई ग्रामीणों को भी गंभीर चोट लगी है। पुलिस ने घटना के बाद सत्रह लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। पश्चिमी सिंहभूम जिले के सोनुआ थाना क्षेत्र में एक कंटेनर ट्रक हाई वोल्टेज तार की चपेट में आ गया, जिससे उसमें आग लग गई। ट्रक के ड्राइवर और सह चालक ने किसी तरह कूदकर अपनी जान बचाई। इसी बीच सीआरपीएफ के जवान वहाँ पहुँचे और तत्काल उपलब्ध साधनों, बाल्टी, मग और छोटे मोटे बर्तनों से ही पानी लेकर आग बुझाना शुरू किया। उनके इस प्रयास से थोड़ी ही देर में आग पर काबू पा लिया गया, जिससे कंटेनर ट्रक पूरी तरह से जलकर राख होने से बच गया। सीआरपीएफ की इस जाबाजी की लोग सराहना कर रहे हैं। Jharkhand state livelihood promotion society की सहायता से साहिबगंज ज़िले की शिक्षित बेरोजगार महिलाएँ आत्मनिर्भर बन रही हैं। ये महिलाएँ अपने घरेलू कामकाज के साथ साथ स्वरोजगार कर न केवल अपने परिवार की जीविका चला रही हैं, बल्कि दूसरी महिलाओं को भी आत्मनिर्भर बनने के लिए प्रेरित कर रही हैं।
साहिबगंज जिले के पतना प्रखंड की मजहर झुट्ठी गाँव की शमा प्रवीण कोर्स करने के लिए बावजूद पैसों के अभाव में ब्यूटी पार्लर नहीं खोल पा रही थीं। जेएसएलपीएस से उन्होंने कम ब्याज दर पर ऋण प्राप्त कर ब्यूटी पार्लर खोली, जिससे उनकी आय बढ़ी है।
तो फिर मुझे एक मौका मिला कि मैं जे एस एल पी एस से जुड़ी और वहाँ जुड़ कर कर के मुझे आत्मनिर्भर बनने का मौका मिला। मैंने वहाँ से कम ब्याज में पहले बार में मुझे दस हज़ार रुपये का ऋण मिला, जिससे कि मैंने अपना पार्लर के लिए कुर्सी और जो भी ज़रूरत सामान था वो मैंने लिया और फिर फिर सेकंड टाइम मुझे बीस हज़ार का लोन मिला काफ़ी कम ब्याज पे, जिससे मैं अपने सिंगार दुकान में कुछ कुछ सामान ले आई और यहाँ के लोगों को ब्यूटी पार्लर की सुविधा प्रदान करने लगी।
इसी प्रखंड की शांतिनगर की अनिता देवी जेएसएलपीएस से जुड़कर पंद्रह हजार रुपये का ऋण प्राप्त किया और सब्जी दुकान चला रही हैं। इससे उन्हें प्रति माह पांच हजार रुपये तक की आमदनी हो जाती है।
मेरा नाम अनीता देवी है। हम जी एस में घुस के हमें पाँच हज़ार रुपये कमा लेते हैं। बेरोजगार थे पहले, अभी पाँच हज़ार रुपये कमा लेते हैं। पंद्रह हज़ार टका पूंजी लगाए हमको मिला था। उसी से पूंजी करके अभी पाँच हज़ार टका हम कमा लेते हैं।
पटना के प्रखंड विकास पदाधिकारी सुमन कुमार सौरभ ने कहा कि जिन महिलाओं को रोजगार के लिए पैसों की आवश्यकता थी, उन्हें चिन्हित कर जेएसएलपीएस से कम ब्याज दर पर ऋण मुहैया कराया गया है। ये महिलाएँ श्रृंगार एवं कपड़े की दुकान के अलावा अन्य कारोबार कर रही हैं।
जेएसएलपीएस के स्वयं सहायता समूह के माध्यम से जो वैसी महिलाएँ जिनको कि जीविकोपार्जन के लिए कठिनाइयाँ थी तो हमारे प्रखंड में जेएसएलपीएस के माध्यम से वैसे महिलाओं का चयन किया गया, उनको चिन्हित किया गया और उनको स्वरोजगार से जोड़ने के लिए जो ऋण की आवश्यकता है वो उपलब्ध कराते हुए उनको रोजगार से जोड़ा गया। जैसा कि आपको पता ही है कि कई सारी महिलाएँ हैं जिन्होंने सब्जी का वेंडर वेंडिंग जो है उन्होंने आउटलेट खोला है, दुकान, कपड़े की दुकान और जो लेडीज हैं कुछ ने श्रृंगार के सामान बेचने जैसे अन्य कामों को भी स्वयं सहायता समूह से जुड़कर उन्होंने अपने जीविकोपार्जन के लिए अपनाया है।
पटना चौक की वैशाली भारती, मजहर झुट्ठी की प्रतिदास देवी एवं सुमित्रा देवी सहित प्रखंड की अन्य गाँवों की महिलाएँ भी जेएसएलपीएस से जुड़कर स्वरोजगार कर रही हैं। साहेबगंज से संजय गुप्ता की रिपोर्ट।
राजधानी रांची समेत राज्य के कई इलाकों में पश्चिमी विक्षोभ के कारण कल हुई बारिश के बाद आज सवेरे से घना कोहरा छाया हुआ है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार आज और कल सुबह में धुंध छाया रहेगा। विभाग के अनुसार 25 जनवरी को केवल उत्तर पूर्व इलाकों में हल्की बारिश होगी और 26 जनवरी से मौसम साफ होने का अनुमान है। समाज के लिए कुछ करने की इच्छा हो तो फिर कुछ भी सकारात्मक किया जा सकता है। ऐसा ही कुछ पहल बोकारो के चास महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर श्रीकांत सिन्हा ने की है। ये हैं बोकारो के चास महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर श्रीकांत सिन्हा, जिन्होंने अपने आसपास के किसानों और समाज के स्वास्थ्य की चिंता की अनुकरणीय पहल की है। कोरोना संकट काल में पठन पाठन लगभग बंद चल रहा है। इस समय का सदुपयोग करते हुए डॉक्टर सिन्हा कॉलेज परिसर में ही काला गेहूँ का बिचड़ा तैयार कर रहे हैं, ताकि कॉलेज के आसपास के किसान काला गेहूँ की खेती कर मुनाफा कमा सके।
कंसेप्ट पहले से पंजाब, छत्तीसगढ़ ये सब में चल रहा है। उसको हम लोग बीज मंगाए यहाँ पर ये सोच के कि अगर थोड़ा भी डेवलप करते हैं और उसको हम लोग किसानों के बीच मुफ्त में बांटेंगे, क्योंकि यहाँ पर उसका प्रसार औषधि गुण अपरम्पार है। इसमें ब्लड प्रेशर हो गया, शुगर हो गया, ये सब में फ़ायदा देता है। एंटीऑक्सीडेंट है, फाइबर युक्त है, ज़्यादा फाइबर है तो पेट या आपका लीवर ये सबको भी बहुत ये करता है।
काला गेहूँ के गुणों का बखान करते हुए डॉक्टर श्रीकांत सिन्हा ने बताया कि ये औषधीय गुणों से परिपूर्ण है और इसकी खेती को पंजाब और छत्तीसगढ़ में बढ़ावा दिया जा रहा है। उन्होंने बताया कि काला गेहूँ में एंटीऑक्सीडेंट और फाइबर सहित एक दर्जन से ज्यादा विटामिन मौजूद है।
आम जो गेहूँ है वो आप चौबीस, पच्चीस, तीस रुपया के आसपास मिलता है। ये गेहूँ है सौ रुपया से ऊपर जाता है। अगर किसान इसको डेवलप करते हैं तो उन लोग को काफ़ी फ़ायदा होगा। यही सोच के हम लोग इसको उगा के मुफ्त में उनको थोड़ा थोड़ा सैंपल देंगे कि अपना वो उसको डेवलप करें।
बताया जा रहा है कि आम गेहूँ के मुकाबले काला गेहूँ महँगा जरूर है, लेकिन सेहत के लिए ये अमृत के समान है। बोकारो से मनोज कुमार की रिपोर्ट। और अब कुछ खबर राज्य के विभिन्न जिलों से। गोड्डा जिला अंतर्गत पथरगामा के बाबा तालाब में डूबकर मौत हो गई थी। बताया जाता है कि दाह संस्कार के बाद कुछ लोग इस बड़े तालाब में स्नान करने आए थे। इसी दौरान युवक डूब गया। लगभग 40 घंटे की खोजबीन के बाद एनडीआरएफ की टीम ने आज शव बरामद किया। रांची सांसद Sanjay Seth Lions Club of Ranchi Capital के तत्वावधान में रातू रोड के देवी मंडप रोड में लायंस जल सेवा सुविधा का लोकार्पण किया। रांची सांसद से उनके आवास पर आम नागरिकों ने भी मुलाकात की। पश्चिमी सिंहभूम के सोनुआ थाना क्षेत्र में एक कंटेनर ट्रक हाई वोल्टेज तार की चपेट में आ गया, जिससे उसमें आग लग गई। ट्रक के ड्राइवर और सहचालक ने किसी तरह कूद कर अपनी जान बचाई। इसी क्रम में सीआरपीएफ के जवान वहाँ पहुँचे और तत्काल उपलब्ध साधनों से पानी लेकर थोड़ी ही देर में आग पर काबू पा लिया। रांची में जिला परिवहन पदाधिकारी प्रवीण कुमार प्रकाश द्वारा सघन वाहन जाँच अभियान चलाया गया। रामपुर नामकुम में जाँच अभियान के दौरान सैकड़ों वाहनों की कागजातों की जाँच की गई, जिसमें कई वाहनों की फिटनेस, पॉल्यूशन एवं इंश्योरेंस फेल पाए गए। रांची में शिव बारात आयोजन महासमिति पहाड़ी मंदिर ने प्रेस वार्ता एवं महाकाल की भव्य आरती का आयोजन कर सरकार से कोविड दिशा निर्देशों का पालन करते हुए शिव बारात को भव्य तरीके से आयोजित करने की अनुमति मांगी। लातेहार जिला अंतर्गत शत प्रतिशत कोविड टीकाकरण सुनिश्चित करने के उद्देश्य से जिले के वरीय अधिकारियों द्वारा डोर टू डोर अभियान के तहत सुदूरवर्ती क्षेत्रों में ग्रामीणों को प्रोत्साहित करते हुए योग्य लाभुकों को कोरोना टीका लगाया जा रहा है। खूंटी जिले में सभी के सक्रिय प्रयासों से टीकाकरण अभियान में तेजी आई है। कोरोना मुक्त खूंटी के संकल्प को पूर्ण करने के उद्देश्य से जिले के सुदूरवर्ती क्षेत्रों में भी सुगम रूप से कोरोना का टीका लगाने का कार्य जारी है, ताकि शत प्रतिशत योग्य लाभुकों को टीकाकृत किया जा सके। नक्सल प्रतिशोध सप्ताह और गणतंत्र दिवस को लेकर गुमला पुलिस ने देर रात शहर के विभिन्न होटल और रेस्ट हाउसों में सर्च अभियान चलाया। इस दौरान रेस्ट हाउस और होटल में रुके लोगों से पूछताछ की गई और उनके कागजातों की जांच गई। इस दौरान गुमला पुलिस ने रेस्ट हाउसों में सीसीटीवी लगाने के निर्देश दिए हैं। पश्चिमी सिंहभूम जिले की चाईबासा में ग्रामीणों ने मुफस्सिल थाना का घेराव कर पुलिस पर पथराव किया। गैर कानूनी तरीके से नियुक्ति पत्र वितरित करने के मामले में चार लोगों की गिरफ्तारी के बाद आक्रोशित ग्रामीणों ने थाना का घेराव किया। पुलिस ने इस मामले में सत्रह लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। हजारीबाग जिले में हुए दो अलग अलग सड़क हादसों में दो लोगों की मौत हो गई, जबकि 11 लोग घायल हो गए। पहला हादसा बरही के महुआ गाढ़ा में हुआ, वहीं दूसरा हादसा कटकम सांडी में हुआ। बरही में ऑटो पलटने से एक महिला की मौत हो गई, जबकि नौ लोग घायल हो गए।
दक्षिण अफ्रीका ने तीसरे और अंतिम एक दिवसीय क्रिकेट मैच में भारत को चार रन से हराकर तीन मैचों की श्रृंखला तीन शून्य से जीत ली है।
मेजबान टीम ने भारत का क्लीन स्वीप कर दिया। भारत के लिए विराट कोहली ने पैंसठ, शिखर धवन ने इकसठ और दीपक चाहर ने चौवन रनों की पारी खेली। साउथ अफ्रीका के लिए लुंगी एनगिडी और एंडिले फेहलुकायो ने तीन तीन विकेट अपने नाम किए। ड्वेन प्रिटोरियस को भी दो सफलताएँ मिली। पहले खेलते हुए साउथ अफ्रीका की पूरी टीम दो सौ सत्तासी रनों पर ऑल आउट हो गई थी। भारतीय टीम में शामिल किए गए प्रसिद्ध कृष्णा ने तीन विकेट अपने नाम किए। उनके अलावा जसप्रीत बुमराह और दीपक चाहर को दो दो सफलताएँ मिली। मेजबान टीम के लिए क्विंटन डिकॉक ने 124 और रासी वॉन डर ड्यूसेन ने बावन रनों की पारियाँ खेली। साल 2022 में अभी तक टीम इंडिया को दो टेस्ट और तीन वनडे समेत लगातार पाँच मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। तीन वनडे मैचों की सीरीज से पहले आखिरी के दो टेस्ट मैच में भी टीम इंडिया को हार का सामना करना पड़ा था।
महिला एशिया कप हॉकी टूर्नामेंट में जापान ने भारत को शून्य के मुकाबले दो गोल से पराजित कर दिया।
मुकाबले में भारत को एशियाई खेलों के स्वर्ण पदक विजेता जापान के हाथों शून्य दो से हार झेलनी पड़ी। जापान अब पूल ए में दो मैचों में दोनों जीत कर शीर्ष पर है, जबकि भारत अपने पहले मैच में मलेशिया पर नौ शून्य से जीत दर्ज करने के बाद दूसरे स्थान पर है। भारत का अगला पूल मैच सोमवार को सिंगापुर से होगा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आकाशवाणी पर मन की बात कार्यक्रम में आंशिक फेरबदल किया गया है। 30 जनवरी को ये इस बार 11 बजे की बजाय साढ़े ग्यारह बजे से सुना और देखा जा सकेगा। प्रधानमंत्री मन की बात कार्यक्रम से पहले राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर उन्हें नमन करेंगे, जिसके बाद मन की बात कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। आम लोग 28 जनवरी तक इस कार्यक्रम से जुड़े सुझाव रिकॉर्ड करा सकते हैं।
मन की बात है जन जन की बात, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की। महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार। मलयाचल के आंचल से विंध्याचल के आँगन तक, ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ। तो सुनिए इस महीने 30 जनवरी सुबह 11 बजे।
झारखंड की राजधानी रांची में पुलिस विभाग में डीएसपी के पद पर कार्यरत विकास चंद्र श्रीवास्तव और उनकी डीएसपी की पाठशाला देश भर में सुर्खियाँ बटोर रहे हैं। क्या है ये डीएसपी की पाठशाला, डालते हैं एक नजर।
यह स्टोरी कोई फ़िल्म तो नहीं, लेकिन इसके किरदार थोड़े फिल्मी ज़रूर हैं। अपनी ड्यूटी के दौरान बेहद सख्त दिखने वाला यह इंसान सामान्य जीवन में उतना ही नेक और नरम दिल इंसान है। हम बात कर रहे हैं झारखंड के रांची में पुलिस विभाग में कार्यरत डीएसपी विकास चंद्र श्रीवास्तव की। लोग इन्हें वर्दी वाले गुरुजी के नाम से भी जानते हैं। गुरुजी की एक पाठशाला भी है, जिसका नाम डीएसपी की पाठशाला है। दरअसल डीएसपी विकास कई वर्षों से बच्चों को मुफ़्त शिक्षा देते आ रहे हैं। कोरोना की विपदा से पहले इनकी क्लास स्कूल के बरामदे, स्टूडेंट्स हॉस्टल, किसी लाइब्रेरी या फिर पेड़ में सस्ता था, लेकिन अब यह ऑनलाइन हो गया है।
बट जब से कोविड का टाइम आया है इसमें हमें ऑनलाइन मैं मैंने सोचा कि मैं कैसे जुड़ना चाहिए तो फिर ऑनलाइन मैंने स्टार्ट किया।
विकास एक शिक्षक पुत्र हैं और पढ़ाने की यह सनक उनको विरासत में मिली है। बहरहाल अपने सामाजिक दायित्व की पूर्ति के लिए ये पुलिस के साथ साथ शिक्षक की भी दोहरी भूमिका निभा रहे हैं।
पढ़ाने की रुचि मैंने पिताजी को देखकर मुझमें भी जगह है। जॉब में आने के बाद भी मैंने उस निरंतरता को नहीं खोया।
जानकर भले ही हैरत हो, लेकिन सच यह है कि विकास के पढ़ाई कई छात्रों ने civil services, BPSC, JPSC, banking, SSC और विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं में सफलता पाई है और आज वो ज़िंदगी के बेहतर मुकाम पर हैं। केवल झारखंड ही नहीं, बल्कि देश के कई राज्यों और शहरों में इनके शिष्य हैं। छात्र इनके पढ़ाने का तरीका इतना सरल है कि बातें एक बार में ही याद हो जाती है।
ऑफलाइन ऑनलाइन सभी माध्यम से सब्जेक्ट वाइज काफ़ी अच्छा हम लोगों को पढ़ाते हैं।
वे भले डी एस पी हैं लेकिन वे टीचर के रूप में बहुत अच्छे पढ़ाते हैं।
सर इतना सपोर्ट करते हैं हम लोग भले ही पहले नहीं जानते थे इतना लेकिन अभी इतना सपोर्ट मिल रहा है कि हम लोग को लगता है जो अभी वैकेंसी आई है उसमें बहुत अच्छा कर सकते हैं हम लोग।
हमारे देश में शिक्षा को सर्वोपरि रखा गया है और गुरु को ईश्वर के समान दर्जा प्राप्त है। डीएसपी विकास अपने ज्ञान और अनुभव को बांटकर न सिर्फ़ देश के लाखों युवाओं के आदर्श बन गए हैं, बल्कि उनके दिलों पर भी राज कर रहे हैं। रांची से अवधेश गौतम के साथ मैं दिवाकर कुमार।
और आखिर में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के विजेताओं से किया संवाद। विजेताओं को प्रदान किए गए ब्लॉकचेन तकनीक पर आधारित डिजिटल प्रमाण पत्र। राज्य में पिछले 24 घंटे के दौरान कोविड से संक्रमित करीब साढ़े तीन हज़ार लोग हुए स्वस्थ, बारह सौ उनहत्तर नए संक्रमितों की पहचान। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव संयुक्त रूप से राइस मिलों का करेंगे उद्घाटन। और राजधानी रांची समेत आसपास के क्षेत्रों में सवेरे से छाया है घना कोहरा। 26 जनवरी से मौसम साफ़ होने की संभावना।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस विशेष कार्यक्रम डॉक्टर स्पीक्स बातें कोरोना की में। मैं हूँ अनुप्रिया। धर्म कैसे निभाते हैं, अगर ये हमें सीखना है तो हमें हमारे डॉक्टर से सीखना चाहिए। मैं ये क्यों और किस बयां पर कह रही हूँ, अगर ये हम पिछले दो साल को देखें तो हम बड़ी आसानी से इसे समझ जाएँगे। हमारे देश के या कहें तो पूरे विश्व के जो डॉक्टर्स हैं वो ना सिर्फ अस्पतालों में मरीजों का इलाज कर रहे हैं, बल्कि साथ ही साथ वो इस तरह के कार्यक्रमों में भी जा रहे हैं ताकि लोगों तक वो इस वायरस से जुड़ी हर छोटी से लेकर बड़ी जानकारी पहुंचा सके, ताकि लोगों में जागरूकता जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हम फैला सकें उसे फैलाएं, ताकि ये जो संक्रमण है वो कम से कम फैल सके, लोग हमारे कम से कम संक्रमित हो सके। आज हमारे इस कार्यक्रम में हम एक ऐसे ही डॉक्टर का स्वागत करेंगे, डॉक्टर अभिषेक कुमार जी का। अभिषेक जी, स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में।
हाँ नमस्ते अनुप्रिया जी मैं हूँ डॉक्टर अभिषेक रामाधीन और मैं एक ई एन टी स्कल में सर्जन हूँ। मेरी अपनी हॉस्पिटल है पिस्का मोड़ पे और उसका भी नाम मेरे मेरे, मेरे ही नाम पे डॉक्टर अभिषेक कुमार रामाधीन हॉस्पिटल है। Thank you Anupriya ji.
जैसे मैंने शुरुआत की कि ये जो पिछले दो साल हम देखें कितनी भयानक स्थिति थी, बड़ा ही डर लगता है इसे याद करके।
हम्म हाँ हाँ।
तो अगर मैं आपका अनुभव जानना शुरू चाहूँ, मतलब मैं अपने इस कार्यक्रम की शुरुआत यहीं से करना चाहूँगी।
हम्म।